अगर आप भी सुबह की भागदौड़ में कुछ इजी सा नाश्ता ढूंढ रहे हैं बनाने के लिए, जिसे आप हल्के फुल्के ब्रेकफास्ट में या बच्चों के टिफ़िन में दे सके, तो मैं आज आपके साथ ऐसे ही नाश्ते की रेसिपी शेयर कर रही हूँ, जिसे हम दो बूंद तेल में बना के तैयार करेंगे और बहुत हेल्दी तरीके से। तो चलिए बनाते हैं। तो इस नाश्ते को बनाने के लिए हमने यहाँ पर लिया है तीन चौथाई कप बेसन, यानी कि एक कप बेसन से थोड़ा सा कम, और एक तिहाई कप हम यहाँ पर ले रहे हैं गेहूँ का आटा, और साथ में हम ले रहे हैं हल्के से टिंट के लिए एक टुकड़ा अदरक, जिसको मैंने यहाँ पर कद्दूकस कर लिया है, आप कूट कर भी डाल सकते हैं। एक हरी मिर्च ले ली है तीखे के लिए, अगर आप ज़्यादा डालना चाहते हैं तो आप ज़्यादा भी डाल सकते हैं। एक मीडियम साइज़ का प्याज लिया है, जिसको मैंने रफली कट कर लिया है। साथ में मैं यहाँ पर डाल रही हूँ थोड़ी सी धनिया पत्ती। धनिया पत्ती डालने से नाश्ते का जो फ्लेवर है वो बढ़ जाता है, इन्हेंस हो जाता है। अब यहाँ पर हम ले रहे हैं दो मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू। अगर आप बड़ा आलू ले रहे हैं तो आप एक ही लीजिए, और इसको हम यहाँ पर छोटे वाले कद्दूकस से ग्रेट करेंगे। ज़्यादा इसको मोटा या फिर हमें हाथों से मैश नहीं करना है, क्योंकि उससे क्या होगा, आलू में गुठली पड़ जाएगी। तो हमें बिना गुठली का यहाँ पर आलू चाहिए, तो इसको हम कद्दूकस ही करेंगे। तो चलिए दोनों आलू हमने यहाँ पर कद्दूकस कर लिए हैं। अब उसके बाद हम इसमें डालेंगे मसाले, जिसमें जाएगा एक चौथाई चम्मच खड़ा जीरा यानी कि कच्चा जीरा, और साथ में ही डालेंगे एक चौथाई चम्मच हम यहाँ पर लाल मिर्च पाउडर। तो मुझे मिर्च पाउडर थोड़ा कम लग रहा था तो थोड़ा सा मैंने और ऐड कर दिया। आप अपने स्वाद अनुसार ऐड कर सकते हैं लाल मिर्च पाउडर। साथ में ही डालेंगे स्वाद अनुसार नमक। तो जितना हम नाश्ता बना रहे हैं उस हिसाब से आप यहाँ पर नमक ऐड कीजिएगा। तो टोटल मैंने यहाँ पर आधा चम्मच नमक ऐड किया है। अब साथ में मैं यहाँ पर ले रही हूँ एक कप भरकर पानी। तो जितना मैंने यहाँ पर बेसन और आटा लिया है उस हिसाब से मैंने यहाँ पर एक कप भरकर पानी ले लिया है। और अब इस मिक्सचर को हम मिक्स करना शुरू करेंगे। इसमें कोई भी गुठली या लम्स हमारा नहीं रहना चाहिए। इतने अच्छे से हमें इसको मिक्स देना है। एकदम नया नाश्ता है और बहुत इजीली सुबह की भागदौड़ में ये बनकर तैयार हो जाता है। तो चलिए यहाँ पर हमने इस मिक्स को अच्छे से यहाँ पर मिक्स दे दिया है। तो अब क्या करना है, अभी हमें ये जो बैटर है थोड़ा सा गाढ़ा लग रहा था, तो ज़्यादा नहीं, तीन से चार चम्मच पानी हमें और ऐड करना है इसके अंदर, और इसको थोड़ा सा स्मूथ बना लेंगे, यानी कि हमें आराम से इसको हम अच्छे से घुमा पाए। तो स्टार्टिंग में हम इसको घुमाने में थोड़ी डिफ़िकल्टी हो रही थी, अब देखिए आसानी से ये घूम पा रहा है।
या फिर आप एक चौथाई चम्मच खाने वाला बेकिंग सोडा यानी कि मीठा सोडा वो भी इसमें डाल सकते हैं।
इसका मतलब ये अच्छे से पेस्ट बनकर हमारा रेडी है। अब हमें लेना है यहाँ पर इनो सॉल्ट। अगर आपके पास इनो सॉल्ट है तो आप एक सैशे डाल सकते हैं।
और उसके ऊपर हल्का सा पानी डाल के हम फिर चाहे इनो
इनो सॉल्ट हो या फिर मीठा सोडा हो, उसको हमें एक्टिवेट करना है और एक ही साइड में हमें इसको इस तरीके से यहाँ पर घुमाना है। अब जो हमारा मिक्सचर है ये काफ़ी फ्लफ़ी हो गया है। ये देखिए बहुत अच्छे से मिक्सचर बनकर रेडी है। इसे हमें किसी भी रेस्ट पे रखने की ज़रूरत नहीं है, सीधा लेके चलते हैं गैस की तरफ। तो जैसे कि मैंने कहा था दो बूंद तेल में बनने वाला नाश्ता है यहाँ। तो ये मैंने थोड़ा सा तेल डाला है एक पैन में। एक पैन हमें यहाँ पर ले लेना है।
वैसे तो ये नाश्ता इडली के सांचे में या फिर अपम मेकर में भी आप बना सकते हैं, पर हर किसी के पास ये नहीं होता। तो यहाँ पर इस नाश्ते को हम इस तरीके के पैन में बनाएंगे या फिर आप तवा भी ले सकते हैं। हल्का सा ग्रीस कर लीजिए और इस तरीके से छोटे वाले चम्मच से थोड़ा-थोड़ा बैटर लेके हमें इस तरीके से यहाँ पर डालते जाना है और ज़्यादा बड़ा नहीं फैलाना है, वहीं के वहीं इस नाश्ते को हमें सेट कर देना है। और अगर आप इस नाश्ते को थोड़ा बड़ा बनाना चाहते हैं तो आप बड़ा भी बना सकते हैं। तो ये देखिए, तो मैंने एक बार में यहाँ पर चार पीस ऐड किए हैं और ऊपर से मैं यहाँ पर थोड़ी सी यहाँ पर धनिया पत्ती डाल दे रही हूँ, जिससे नाश्ता दिखने में थोड़ा सा अट्रैक्टिव लगे, क्योंकि अगर आंखों को अच्छा लगेगा तभी खाने में अच्छा लगेगा। तो एक साइड से जब सिक जाए तो इसको हम इस तरीके से यहाँ पर पलट देंगे। अलट पलट कर दोनों साइड से हमें यहाँ पर इस नाश्ते को सेक लेना है। बस सेकते समय ये ध्यान रखना है, फ्लेम को हमें यहाँ पर लो टू मीडियम के बीच में रखना है, हाई फ्लेम पर नाश्ते को नहीं सेकना है। तो ये देखिए कितनी जल्दी सिक गया और कितनी जल्दी ये नाश्ता झटपट सुबह की जल्दबाजी में हम पाँच मिनट में बनाकर तैयार कर सकते हैं।
फ्रेंड्स ये देखिए ये हमारा यहाँ पर बनकर तैयार बहुत ही।
तो ये देखिए यहाँ पर मैंने नाश्ते को बना लिया और आप कलर देख सकते हैं कितना बढ़िया कलर आया है। और यकीन माने दोस्तों, देखने में जितना अच्छा लग रहा है, खाने में ये नाश्ता उतना ही टेम्पटिंग है। आप इस नाश्ते को दही के साथ, हरी चटनी के साथ या फिर सॉस के साथ खा सकते हैं। ऊपर से हल्का सा क्रिस्प और अंदर से सॉफ्ट है। तो रेसिपी अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर से कीजिएगा मुझे सपोर्ट करने के लिए। तो मिलते हैं नए दिन नई रेसिपी के साथ। Thanks for watching.